दोस्तों अगर आपके फ़ोन का भी मोबाइल डाटा ऑन है, जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, फिर भी दोस्तों आपके फ़ोन में internet नहीं चल रहा है। जैसे कि दोस्तों हमारे फ़ोन में भी इस समय यही प्रॉब्लम हो रही है। अगर मैं अपना यूट्यूब ओपन करता हूँ तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे फ़ोन में जो है यूट्यूब ओपन नहीं हो रहा है। ये आप देखते हैं नीचे नो कनेक्शन लिख के आ रहा है और ये वही कुछ डाउनलोड वाले वीडियोज़ हैं जो शो कर रहा है। इस तरीके से मैं अगर अपना प्ले स्टोर ओपन करता हूँ तो दोस्तों यहाँ पर अब आप देखते हैं हमारा प्ले स्टोर भी ओपन नहीं हो रहा है। अगर मैं कोई एप्लीकेशन वगैरह कुछ भी ओपन करता हूँ तो यहाँ पर जो है यू आर ऑफलाइन लिख के आ रहा है। तो दोस्तों कुछ भी ओपन नहीं हो रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर कुछ ऐसा है कि हमारा मोबाइल डाटा भी ऑन है, लेकिन फिर भी हमारे फ़ोन का जो है internet नहीं चल रहा, ना यूट्यूब चल रहा है, ना फेसबुक चल रहा है, ना ही प्ले स्टोर हमारा जो है ओपन हो रहा है, जैसा कि दोस्तों आप लोगों ने देखा। तो अब दोस्तों आपको क्या करना होगा, कई बार गलती से कुछ हमारे फ़ोन में ऐसी सेटिंग्स दी हुई होती हैं जो चेंज हो जाती हैं, जिनकी वजह से दोस्तों हमारे फ़ोन का internet डाटा ऑन रहता है, रिचार्ज रहता है, उसके बाद भी हमारे फ़ोन का internet नहीं चलता है। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, तो कुछ सेटिंग्स मैं आपको बताऊंगा, तीन सेटिंग आपको करनी है। उसके बाद दोस्तों 100% आपकी ये प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। तो छोटी सी वीडियो होने वाली है, आप लोग इस वीडियो को थोड़ा अच्छे से ध्यान से एंड तक देखना, ओके। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप लोग यहाँ पर इस बटन को प्रेस करके वीडियो कर दीजिए लाइक, उसके बाद सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही इस Bell icon को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। इतना करने के बाद दोस्तों आपको नीचे कमेंट बॉक्स में चले जाना है और कमेंट बॉक्स में आपको एक अच्छी सी कमेंट लिख देनी है। आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है इस तरीके से नाइस ट्रिक और सेंड कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको बैक आना और उस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करना है। आप जैसे इतना कुछ कर लेते हैं तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। सो दोस्तों जैसा कि मैंने शुरुआत में बताया कि अगर आपके फ़ोन का भी internet नहीं चल रहा तो अब मैं आपको आपके फ़ोन की तीन ट्रिक बताऊंगा। उसके बाद दोस्तों आप में जो है फ़ोन में 100% internet चलने लगेगा। तो अब आपको क्या करना, सबसे पहली सेटिंग करने के लिए आपको अपने फ़ोन में सेटिंग में जाना है और सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर कनेक्शन में जाना है। कनेक्शन में जाएंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको मोबाइल नेटवर्क की सेटिंग मिल जाएगी, तो इस पर आपको आना है। अब दोस्तों यहाँ पर देखनी है तो आपको सबसे पहला एक चीज़ चेक करनी है। यहाँ पर आपको नेटवर्क मोड का ऑप्शन दिखाई देगा। तो यहाँ पर आप देखते हैं कुछ ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, L T E two G only, three G only, three G two G only, L T E three G only. तो यहाँ पर आपको देखना है कि कहाँ पर सेलेक्ट है। तो जैसे कि हमारा L T E three G two G auto connect पर सेलेक्ट है तो यहीं पर आपको सेलेक्ट होना चाहिए। अगर यहाँ से सेलेक्ट है टू जी पर या फिर अगर कहीं अदर पर सेलेक्ट है तो इसे आपको एल टी ई पर सेलेक्ट करके ऑटो कर देना, ओके, यानी कि फर्स्ट नंबर पर करना है। मतलब यहाँ से कोई प्रॉब्लम हमारे फ़ोन में नहीं है। तो ये तो पहली चीज़ है जो आपको चेक करनी है। कई बार पहली सेटिंग से ही आपकी प्रॉब्लम दूर हो जाती है, लेकिन फिर भी अगर नहीं होती तो नीचे आपको दोस्तों एक सेटिंग दिखाई दे रही एक्सेस पॉइंट नेम के नाम से। अब दोस्तों ये सेटिंग हर एक फ़ोन में होती है या फिर एपीएन के नाम से सेटिंग होगी, तो आपको इस पर जो है टैप करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको थ्री डॉट दिखाई दे रहे हैं, इस पर टैप करना है, रीसेट टू डिफ़ॉल्ट पर टैप करना है, उसके बाद रीसेट करना है और यहाँ पर आपको इसे इस तरीके से सेलेक्ट कर देना है यहाँ पर, ओके।
इतना कर देना। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से बाहर निकल आना है। अब दोस्तों दो सेटिंग हो गई हैं। अब कई बार क्या होता है कि आपको हो सकता है दो सेटिंग करने के बाद ही आपकी ये प्रॉब्लम दूर हो जाए, लेकिन अगर नहीं होती तो अब आपको अपने फ़ोन में तीसरी सेटिंग करनी हो। तीसरी सेटिंग करते ही दोस्तों आपके फ़ोन का internet चलने लगेगा। तो तीसरी सेटिंग करने के लिए आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है। अब दोस्तों आप जब अपनी फ़ोन की सेटिंग में जाएंगे तो आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो नीचे दोस्तों यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी। दोस्तों आपको यहाँ पर देखते हैं जनरल मैनेजमेंट के नाम से। अब दोस्तों यहाँ पर जनरल मैनेजमेंट में आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आपको रीसेट की सेटिंग मिल जाएगी, तो इस पर आपको टैप करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप जैसे टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट नेटवर्क सेटिंग, तो इस पर आपको टैप करना है और यहाँ से आपको रीसेट कर देना है। अब जैसे आप इस पर रीसेट करेंगे तो आपके नेटवर्क की सभी सेटिंग जो है रीसेट हो जाएंगी और इससे दोस्तों आपका कुछ भी डिलीट वगैरह नहीं होगा। बस दोस्तों इतना करने के बाद आपको बाहर निकल आना। और अब चलिए मैं दोस्तों अपने फ़ोन का जो है internet चला के देखता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने अपना जो है यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन किया और दोस्तों आप देखते हैं हमारे फ़ोन का यूट्यूब जो है चलने लगा है और काफ़ी अच्छे तरीके से हमारे फ़ोन का यूट्यूब जो है चल रहा है। दोस्तों है ना कितनी ज़बरदस्त ट्रिक। बस आप इन तीन ट्रिक्स की मदद से अपने फ़ोन में अगर डाटा ऑन है फिर भी internet नहीं चल रहा है, ये प्रॉब्लम आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को दोस्तों दूर कर सकते हैं। दोस्तों यही था इस वीडियो में। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आगे भी इसी वीडियो के लिए चैनल सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। आपका दिन शुभ हो।